भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच हुआ T twenty world cup match काफ़ी रोमांचक रहा। इस मैच में भारतीय team ने South Africa को करारी शिकस्त दी और वर्ल्ड कप की trophy 17 साल बाद अपने नाम की। ऐसे में आम लोगों से लेकर बॉलीवुड हस्तियाँ तक इस जीत का जश्न मना रही हैं। कई सितारों ने भी Team India को बधाई दी है। India और South Africa के बीच 29 जून को हुए T twenty international world cup में महामुकाबले में भारत ने दक्षिण अफ्रीका को सात रनों से हराकर ऐतिहासिक जीत दर्ज की और 17 साल बाद टी ट्वेंटी की trophy को अपने नाम किया। team की शानदार जीत के बाद हर किसी ने इसे अपने अपने अंदाज से सेलिब्रेट किया। आम लोगों के साथ साथ बॉलीवुड stars भी Team India की जीत से गदगद हो रहे हैं और उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर कर team को बधाई दी है। इस लिस्ट में Salman खान, अथिया शेट्टी से लेकर आलिया भट्ट तक कई celebrities शामिल हैं। Salman खान बीती रात अपने सोशल मीडिया हैंडल पर Team India को बधाई देने से नहीं चुके। उन्होंने इंस्टाग्राम और एक्स पर एक पोस्ट शेयर किया, जिसमें उन्होंने चैंपियन की एक तस्वीर शेयर की और caption में लिखा कि बधाई हो team India. Chandu champion actor Kartik Aaryan ने भी सोशल मीडिया हैंडल इंस्टाग्राम पर Team India का एक पोस्टर शेयर किया। इस पोस्ट को शेयर करते हुए उन्होंने लिखा कि Team India जिसने सरेंडर करने से किया इनकार, आज वर्ल्ड कप नहीं दिल जीत लिया। हमेशा के लिए Team India ऐतिहासिक जीत। Team India की इस ऐतिहासिक जीत के लिए आलिया भट्ट भी खुशी से झूम उठी और उन्होंने सोशल मीडिया पर अपनी इस खुशी को ज़ाहिर भी किया। एक्ट्रेस ने team की फोटो शेयर करते हुए लिखा कि हम जीत गए, खुशी के आँसू, बधाई Team India, क्या जीत है। एक्ट्रेस और क्रिकेटर के राहुल की पत्नी अथिया शेट्टी ने भी social media handle Instagram story पर कई फोटो शेयर की, जिसमें Team India trophy उठाते हुए खुशी से झूमते हुए नजर आ रहे हैं। Ranveer Singh ने अपने सोशल मीडिया हैंडल इंस्टाग्राम की स्टोरी पर team की जीत के बाद कई पोस्ट किए। पहले पोस्ट ने वह जीत को सेलिब्रेट करते दिखाई दे रहे हैं। दूसरे पोस्ट में एक्टर ने हार्दिक की तस्वीर की। इसके बाद उन्होंने एक लॉन्ग नोट लिखा, जिसमें उन्होंने विराट कोहली, अक्षर पटेल, जसप्रीत बुमराह, अक्षदीप सिंह समेत कई क्रिकेटर्स के लिए नोट लिखा है। वहीं राहुल प्रीत सिंह ने जैकी भगनानी के साथ बैठकर मैच का लुत्फ उठाया था। इसकी फोटो उन्होंने Fans के साथ शेयर की। वहीं Team India को बधाई देने वाली लिस्ट में इन stars के अलावा सुहाना खान, करीना कपूर, रश्मिका मंदाना, मलाइका अरोड़ा और अनन्या पांडे समेत कई stars शामिल हैं।
तो दोस्तों, ये एक ऐतिहासिक जीत थी और पूरा देश इस जीत से बेहद ही खुश है और हमारे चैंपियंस को salute. For more Bollywood news, please subscribe to our channel Bollywood Hiccups.